दोस्तों, आप सामने ये जो पौधा देख रहे हैं, ये हरसिंगार या पारिजात का पौधा है और ऐसी मान्यता है कि इस पौधे की उत्पत्ति समुद्र मंथन के समय हुई थी और यह पौधा देवताओं को मिला था। इंद्रदेव जी ने इसे अपनी वाटिका में स्थापित किया और कहा जाता है कि भगवान कृष्ण अपनी पत्नी सत्यभामा को प्रसन्न करने हेतु इसे पृथ्वी पर ले आए थे। इस पौधे के फूलों का उपयोग भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा में किया जाता है और पूजा के लिए ध्यान रखें आप लोग कि उन्हीं फूलों का प्रयोग किया जाता है जो टूट करके रात में जमीन पर गिरे होते हैं। इसे पेड़ से तोड़ करके कभी नहीं चढ़ाना चाहिए। तो आप लोग इस बात का ध्यान रखें कि जो फूल जमीन पर अगर गिरे हों उन्हीं को उठा करके भगवान को चढ़ाना चाहिए। ये इस तरह का एक तरह से इकलौता फूल का पौधा है। ये बड़ा ही उपयोगी पौधा और वृक्ष माना जाता है मित्रों। यह घर की जितनी भी नकारात्मक शक्तियां हैं उन्हें दूर करता है और इसे आप उत्तर या उत्तर पूर्व दिशा में सोम या सोमवार या शुक्रवार को अपने garden में लगाइए। इस पौधे को देखने मात्र से ही मानसिक सुकून मिलता है और मन को शांति प्राप्त होती है, तनाव दूर होता है और इसको स्पर्श करने मात्र से ही शरीर की पूरी थकान दूर हो जाती है। घर में जितनी भी पॉजिटिविटी अर्थात सकारात्मकता आती है वो इस पौधे से आती है। तो दोस्तों, यदि अगर आपको आ, किसी चीज़ से कर्ज लेना पड़ा हो और कर्ज से छुटकारा नहीं मिल रहा हो तो आप पारिजात के फूलों को लाल कपड़े में लपेट करके माता लक्ष्मी सामने रखें और उनकी विधिवत पूजा करें और जो है इसके बाद जो उस जो कपड़ा है उसको आप अपने जहाँ पर भी आपका जो रुपया पैसा रखा जाता है वहाँ पर रख दें, आपको कर्ज से निश्चित रूप से छुटकारा मिलेगा। इसके साथ ही साथ आप कनक धारा स्त्रोत का पाठ कर करें और उन इसकी जो जड़ होती है तो जड़ पर आप हल्दी और सिंदूर का तिलक लगा करके और कनक धारा स्त्रोत का पाठ करें। पूजा के बाद जड़ को धन के स्थान पर रखें। ऐसा करने से आपको कर्ज से पूरी तरह से मुक्ति प्राप्त हो जाएगी। तो दोस्तों, ये ऐसा इतना पवित्र पौधा माना जाता है तो आपको ये काम करके देखना चाहिए। और दोस्तों, व्यापार में अगर आपको तरक्की नहीं मिल रही है तब भी आप हर सिंगार के 21 फूलों को लाल कपड़े में बांध करके और तिजोरी में रखें तो आपका व्यापार खूब बढ़ेगा। ऐसी धार्मिक मान्यता है। तो धार्मिक धार्मिकता के साथ साथ ये बड़ा ही उपयोगी आयुर्वेदिक पौधा है जो हमारे स्वास्थ्य को उत्तम स्वरूप प्रदान करता है और इस इससे सेहत के तमाम लाभ मिलते हैं। यह गठिया की यानी जो रूमेटाइजिस होता है, गठिया यानी घुटने वगैरह में जो दर्द होता है लोगों को हवा बतास से, तो उसकी अति प्रसिद्ध दवा है, अति प्रसिद्ध इसकी जड़ी बूटी बनाई जाती है। इसका काढ़ा बना के इसकी पत्तियों का, फूलों का आप पी सकते हैं।
इसके पत्ते डायबिटीज और ब्लड प्रेशर में भी बहुत ही लाभकारी है। तो दोस्तों, ये इतना लाभकारी पौधा हमारे garden में ज़रूर होना चाहिए। तो इसको आप कटिंग से भी तो लगा ही सकते हैं। कटिंग से लगाने का यही मौसम है, यानी अक्टूबर नवंबर में आप इसको कटिंग से लगाएं। और साथ ही साथ आप इसका ये जो फल ये देख रहे हैं ना, ये फल, तो इस फल जब ये फल सूख करके बिल्कुल काला हो जाए तो आप एक मिट्टी में इसको दबा दें। आपको अगले सीजन तक, यानी जब भी बरसात होगी तो आपको नए नए पौधे उगे हुए दिखाई देंगे। फ्रेंड्स, ये जो फूल होता है बहुत थोड़े समय के लिए आता है, यानी जस्ट बरसात के बाद और ठंड के ठीक पहले। एक तरह से ये ठंड आने का सूचक है, यानी जब ये इसमें फूल आने लगते हैं तो ये ज्ञात होता है कि बस अब ठंड आने ही वाली है। तो ये बड़ा ही उपयोगी पौधा है, तमाम आयुर्वेदिक लाभ हैं इसके, इसकी धार्मिक मान्यता बहुत ही उच्च कोटि की है और व्यापार संबंधी जितने भी तकलीफ वगैरह होती हैं आपको इस पौधे के लगाने से वो दूर हो जाएंगी। आपका स्वास्थ्य संबंधी जो भी प्रॉब्लम हो इसको आप ज़रूर लगाइए दोस्तों। और इसका नियमित रूप से आप काढ़ा पीजिए। और इसका काढ़ा आप, मैं, मैं पहली बार नहीं कह रहा हूँ, तमाम आयुर्वेदिक ग्रंथों में तमाम जो है इसकी दवाइयाँ बनती हैं और नियमित रूप से अगर इसकी इसका काढ़ा बना बना करके पिया जाए इसकी पत्तियों का, तो ये देखिए इसकी जो ये पत्तियां आपको दिखाई दे रही हैं, इसकी जो भी पत्तियां सूखती जाएं तो सूखी हुई पत्तियों को आप फेंकिए मत, इसका आप काढ़ा बना करके पीजिए। और बड़ा ही आ, हमारी शरीर में जो है ये जो ठंडी वगैरह के समय में या जब जब भी बरसात वगैरह के समय में जो हवा चलती है तो बुजुर्गों की हड्डियों में दर्द पैदा होने लगता है, तमाम लोगों को गठिया की शिकायत भी रहती है, तो इसकी पत्तियों का काढ़ा बना करके ज़रूर पीना चाहिए। और बड़ा ही दैवी पौधा माना जाता है। इसको लगाने से घर का जो भी वास्तु दोष होता है वो दूर हो जाता है। और दोस्तों आप इसको छत पे रखें, Terrace garden में रखें या अपने नीचे garden में रखें, लेकिन इसको एक चीज़ ध्यान में रखना चाहिए, इसको आप बराबर धूप में रखें, इसको कभी भी शेडिंग एरिया में नहीं रखना चाहिए। और इसमें बहुत ज़्यादा पानी न डालें, यानी इसमें वाटर लॉगिंग वाली प्रॉब्लम न पैदा करें पानी डाल डाल करके। और इसमें जो भी फर्टिलाइज़र आपको डालना हो ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र ही डालें। तो तो ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र में आप सरसों की खली और नीम की खली आप डाल सकते हैं। नीम की खली डालने से इसमें जो भी बैक्टीरिया वगैरह मतलब बीमारी के जो कीटाणु होते हैं वो सारे के सारे दूर हो जाते हैं। वैसे तो इसमें जो है कीटाणु बहुत कम लगते हैं, ये ऐसा पौधा है और बड़ा ही दिव्य औषधीय पौधा है। तो इसकी केयरिंग भी बड़ी आसानी से, इसकी दोस्तों इसकी कटिंग आप लगाएं इसी मौसम में, यानी अक्टूबर नवंबर के मौसम में इसकी कटिंग लग जाएगी। एक इसकी मोटी सी डाल लेकर जो हल्की सी सूखी हुई हो उसको आप ले करके उसको 45 डिग्री पर कट करके और अच्छी मिट्टी बना करके उसमें उस कटिंग को गाड़ दें और ऊपर से पॉलीथीन से ढक दें। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करें। Thanks.